हेलो वरीवन श्Wagath आप सबी कैसे वीडियो में इस वीडियो में हम सॉल करेंगे क्लाइस्ट अन्थ मेथ बोड़िगयाम दो जर तेज के लिए महतुपूड प्रस्ण स्टूडन्ट यह प्रस्ण बोड़िगयाम में चार नंबर में आते हैं स्टूडन्ट यह प्रस्ण दो यहां पर देख सकते हैं कि 2022 का गड़ित का question paper है और यह question चार नंबर में यहां पर बोड़ीजाम में आया हुआ question है इस question को solve करते हैं यह question बोड़ीजाम 23 की student के लिए very very important होने वाला question है जो कि यह question बोड़ीजाम में चार नंबर में आता है तो यहां पर question कया है जुगा समीक्रण under root 3 x square minus 11x plus 8 under root 3 बराबर 0 के मुल्ग exatamente कीजे हमें क्या करना है इसके मुल्ग गयात करना है तो हम सबसे पहले लिख लेंगे equation क्या है हमारा समीक्रण यानि 3 x square minus 11x plus 8 under root 3 बराबर 0 यह हमारा क्या समीक्रण है तो हम इसको किस विदी से हल क करेंगे इस्ट्रेंट तो हम इसको स्रीधराचारे के फर्मूला लगा कि इसको सॉल्व करेंगा और यह असानी से सॉल्व हो जाएगा तो स्रीधराचारे का फर्मूला क्या होता है तो यहां से हम लिखेंगे सूत्र से सूत्र से सूत्र से स्रीधराचारे का फर्मूला होता है x वराबर माइनस b प्लस माइनस under root क्या होता है? b square माइनस का 4ac और upon me student क्या होता है? 2a होता है यह क्या होता है? हमारा स्रिधराचारे का formula होता है तो हम जानते हैं क्या है हमारा द्युघाद समिक्रड है? क्योंकि यहाँ पर x का सबसे अधिक्तम power कितना है यहाँ पर x का सबसे अधिक्तम power 2 है और यहाँ पर x का यहाँ वाला power कितना है? 1 है तो यानि कि यहाँ जो समिक्रड है यह हमारा क्या हुआ? द्युघाद समिक्रड हुआ होता है तो व्यापक समिक्रड होता है क्या हो गया हमारा समीक्रड हमें हल करना ही , मुलिगयात करना है तो हम हम क्या करेंगे इन दोनों समीक्रड को आपस में तुल्णा करके A, B और C का मान जयाद करके यह हवाला सुत्र लगा के मुल जयाद कर लेंगे तो यहाँ पर यदि हम दोनों समिकड़ का तुनला करें तो यहाँ पर नीचे लिखेंगे दोनों समिकड़ का तुनला करने पर लिख कर हम क्या करेंगे यहां पर x square क्या आगे क्या है a और यहां पर x square क्या आगे क्या है under root 3 तो यहां से हमें क्या मिल गया a बराबर under root 3 मिल गया और यहां पर x क्या आगे क्या है b और यहां पर x क्या आगे क्या है minus का 11 है तो यहां से b बराबर क्या मिल जाएगा माइनस का 11 मिल जाएगा और यहाँ पर C है और यहाँ C के इस्तान पर क्या है 8 under root 3 C बराबर क्या मिला हमें 8 under root 3 इतना मिल गया तो अब हम आगे क्या करेंगे इस्टुडेंट आगे यही वाला फर्मूला में हम A, B और C का मान रखेंगे और वहाँ से हमें X के 2 मान प्राप्त हो जाएंगे तो यहाँ सम्सॉल करेंगे X बराबर माइनस है तो माइनस B के इस्तान पर क्या रखेंगे माइनस का 11 यहाँ B के इस्तान पर रखेंगे तो माइनस का 11 फिर कया है बीच में प्लस माइनस under root B square है under root में b square minus 4 एसी है तो b कमान कितना है minus का 11 का square फिर कितना है minus 4 a कमान कितना है under root 3 और c कमान कितना है 8 under root 3 है यहां से और पूरे क्यापार में क्या हो जाएगा student 2 into a है तो a कमान कितना है under root 3 है तो 3 हो जाएगा तो अब हम क्या करेंग आगे किस प्रकाinfect से चौल करेंगे तो x बराबर यहां पर मा dragons minus plus हो जाएगा यहीं 11 और यहां पर plus minus under root में यहांपि क्या है माइनस का 11 का वर्ग तो student यहीं आप minus 11 गुड़े minus 11 करें तो इसका क्या मतलब होता है इसका मतलब भी होता होता है माइनस 11 का यह भी क्या है वर्ग है इस प्रकार से यह माइनस 11 का वर्ग है तो माइनस माइनस प्लस हो जाएंगे 11 का 11 करेंगे तो 121 आ जाएगा तो यहां पर क्या हो जाएगा 121 माइनस यहां पर अंडर रूट 3 है और यहां पर भी वही रूट में 3 है तो हम 3 अंडर रूट 3 और अंड्रूट 3 का multiply होगा तो कितना ढॉया जाएगा थ्री यानि कि अंडरूट 3 का करेंगे कितना ढॉया जाएगा तो यह हो गया ट्री और है're फोर यहाँ पर रे यहां प्रेक्षा एक मुल्टिप्लाई अन्डरूट 3 में हुआ तो हमारे कितना गया 3 एट जा 24 24 इंटू 4 करेंगे हम 24 आट्थेक आठेक 9 यानि चान भी आ जाएगा यहाँ पर 24 इंटू 4 करेंगे तो चान भी आ जाएगा तो यहाँ से अब हम आगे देखेंगे तो X बराबर 11 फ्लस माइनस अंडरूट में 121 इसका गुड़ा करेंगे तो माइनस का चान भी आ गया और बटे में हमारा क्या है 111 फ्लस माइनस अंडरूट अब हम क्या गरेंगे 121 मेंसे 96 घटाएंगे तो हमें कितना अपराप्त होगा यहाँ पर 21 है यहाँ पर 96 यानि 21 चर 25 हमें घटाएंगे आप घटा के देख सकते हैं 25 मिल जाएगा और यहाँ पर नीचे कहा है 2 अंडरूट 3 है अब जब अंडरूट में हमें 25 मिला तो यह बाहर कितना निकलेगा 5 निकलेगा क्योंकि हम इसको इस परकार से लिख सकते हैं एक से बराबर 11 प्लस माइनस अंडरूट 25 को हम लिख सकते हैं 5 इंटू 5 और बटम क्या है 2 अंडरूट 3 है इसके बटम में 2 अंडरूट 3 है यहाँ पर तो अब हम क्या करेंगे अब हम करेंगे कि यह जो अंडरूट में 5 इंटू 5 है यह बाहर कितना निकल जाए एक बार न स्वल्व करते हैं तो यहां से जब हम इसको आगे स्वल्व करेंगे तो एक बार यहां पर प्लस का साइन लेंगे और एक बार माइनस का साइन लेंगे तो जब प्लस वाला साइन लेंगे तो क्या आएगा एक्स बराबर ग्यारा है तो ग्यारा प्लस फाइब अपान में तू अंडरूर्ट 3 यानि एक बार हम प्लस का साइन लें और एक बार हम क्या करेंगे माइनस वाला साइन लेंगे जब यहां माइनस वाला साइन लेंगे तो X वराबर 11 माइनस का पांच अपान में 2 अंडरूर्ट 3 आएगा यहां से तो यहां से हम क्या करेंगे 11 पांच जोड़ें अपर 3 को और अपाम में क्या है ऑपर 3 बचा एक से एक काईसिल होगे हमारा तो यहां पर X का 1 मान कितना गया अंडरूर 3 और यहां पर 1 X का माना गया 8 अपान में अंडरूर 3 यानि X के दो मुल्व में प्राप्त हो गया इस्टूटन्ट इस प्रकार से हम कोश्चन को सौल्व करेंगे एस्टूटन्ट यदि आपको इस सल्यूशन का PDF नोड्स चाहिए तो नीची वीडियो डिस्क्रिप्सन में लिंक है जहां से जाके आप इसका PDF नोड्स डाउन्डोड कर सकते हैं सब्सक्राइब करें तक मेरे आने वाले सभी वीडियो को नोडिफिकेशन आप सभी तक पहुछते रहें